तो बात कर लेते हैं आज मारुति की डिज़ायर के बारे में, जो कि 2020 VXi variant आप देख रहे हैं और ये BS6 model के अंदर है। सबसे पहले बता दूं कि ये 1200 cc के अंदर आता है। तो फ्रंट की बात कर लेते हैं, यहाँ पर आपको हेलोजन हेडलैम्प्स मिल जाते हैं, साथ ही साथ आपको टर्न इंडिकेटर्स लाइट मिल जाती है और नीचे की तरफ आपको फॉग लैम्प्स मिल जाते हैं। कुछ इसमें एसेसरीज भी लगी हुई है, मैं वो भी आपको बताऊँगा, जैसे कि फॉग लैम्प इस एसेसरीज का पार्ट है, ये VXi variant के अंदर नहीं है। सेम वैसे ही यहाँ पर भी आपको प्रोजेक्टर्स नहीं, हेलोजन हेडलैम्प्स मिलेंगे, नीचे की तरफ आपको मिल जाएंगे फॉग लैम्प्स, जो कि एसेसरीज का पार्ट है, आप जो फॉग लैम्प्स यहाँ पर देख रहे हैं। और अब बात करते हैं नीचे की तरफ टायर साइज़ की, तो यहाँ पर बता दूं मैं अपोलो का आपको टायर्स मिल जाते हैं जो कि रिम में है। यहाँ पर कोई आपको डिस्क या ऐसी कुछ चीज़ें आपको नहीं मिलेंगी, ना ही आपको यहाँ पर अलॉय व्हील मिलेंगी। और टायर साइज़ की बात करूँ तो यहाँ पर 155 80 R14 के यहाँ पर आपको टायर साइज़ मिल जाता है, अपोलो का इसमें टायर लगा हुआ है। तो ये सब चीज़ें आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। यहाँ पर टर्न इंडिकेटर्स मिल जाते हैं जो ORVM में ऑलरेडी फिटेड हैं। तो ये है मारुति स्विफ्ट डिज़ायर, जो कि आप लेफ्ट साइड से देखेंगे यानी कि को ड्राइवर साइड से तो ऐसी दिखेगी। और यहाँ पर आपको क्रोम हैंडल्स मिल जाते हैं। जो क्रोम हैंडल्स आपको मिल रहे हैं वो एस सीरीज़ का पार्ट नहीं है, क्रोम हैंडल्स ऑब्वियसली इसमें इनबिल्ड हैं, यानी कि पहले से लगे हुए हैं। कुछ एस सीरीज़ का पार्ट है जैसे रेन वाइजर, आप ये सब चीज़ें आप देख सकते हैं। पीछे की बात करूँ तो डिज़ायर की यहाँ पर बैजिंग, बहुत शानदार बैजिंग यहाँ पर मारुति ने करी है और कुछ इस तरीके से पीछे से गाड़ी लगती है डिज़ायर। और यहाँ पर मारुति सुजुकी की ब्रांडिंग आप देख सकते हैं। पीछे की तरफ बात करें तो बाकी चीज़ों की बात करें तो नीचे की तरफ आपको मिल जाता है रिवर्स कैमरा, साथ ही साथ यहाँ पर आपको मिल जाते हैं रिवर्स पार्किंग भी, जो कि रिवर्स पार्किंग सेंसर्स भी यहाँ पर अवेलेबल हैं। ऊपर की बात करूँ तो आपको एक एंटीना मिल जाता है नॉर्मल, यहाँ पर एक बैकलाइट भी आपको अवेलेबल है। यहाँ पर कोई डिफॉगर इस गाड़ी में अवेलेबल नहीं है। नीचे की बात करूँ तो कुछ इस तरीके से गाड़ी लगेगी। और राइट साइड की बात करूँ तो आप देख सकते हैं को ड्राइवर साइड से मैं आपको दिखा चुका हूँ, ड्राइवर साइड से ये सब चीज़ें आपको अवेलेबल है। यहाँ पर आपको कोई रिक्वेस्ट सेंसर अवेलेबल नहीं है। नॉर्मल आपको लॉक अनलॉक यानी कि की से या फिर आपको रिमोट से ही इसको खोलना होगा। तो ये सब चीज़ें हैं डिज़ायर के बारे में। अब चलते हैं इसके अंदर और क्या क्या चीज़ें और क्या क्या चेंजेस इसके अंदर हो चुके हैं उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो चलते हैं डिज़ायर के अंदर और ये आप इसकी की देख रहे होंगे, लॉक अनलॉक की फैसिलिटीज़ में अवेलेबल है। बाकी यहाँ पर कोई रिक्वेस्ट सेंसर अवेलेबल नहीं है। अंदर की तरफ चलने से पहले मैं आपको बता दूं, यहाँ पर सीट एडजस्टमेंट दोनों टाइप के हैं, मतलब हाइट भी आप एडजस्ट कर सकते हैं, साथ ही साथ बैक का भी आप सीट की रेस्ट जो होता है, बैक रेस्ट हमें मिलता है, उसको भी आप एडजस्ट कर सकते हैं। यहाँ पर कुछ ड्राइवर्स कंट्रोल मिलते हैं जिनके बारे में एक एक करके अंदर जाके बात करेंगे। अब चलते हैं अंदर और फिर बाकी डिटेल में सारी चीज़ें देख लेते हैं।
तो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं VXi variant. यहाँ पर आपको कोई, सबसे पहले मैं बता दूँ, कोई यहाँ पर स्टार्ट स्टॉप बटन नहीं मिलेगा। ये इग्निशन की है, आपको इससे ऑन करना है और यहाँ पे मैं इग्निशन की ऑन कर देता हूँ और इस टाइप का इसका MID होने वाला है। तो सबसे पहले MID की बात कर लेते हैं। MID यहाँ पर देख सकते हैं, लेफ्ट साइड में आपको मिल जाता है RPM meter और राइट साइड में आपको स्पीडोमीटर मिल जाता है। बीच में कुछ डिजिटल डिस्प्ले मिल जाती है जो इंडिकेशन देगी, और ऊपर की जगह हज़ार्ड लाइट्स मिल जाएंगी जो कि आपकी ब्रेक लाइट या आपको जो भी चीज़ें फ्यूल व्यूल के बारे में सारी चीज़ें इन्फॉर्मेशन यहाँ पर देंगी। तो MID को कंट्रोल करने के लिए आपको यहाँ पर दो तरीके से स्विच दिए गए हैं। तो राइट में बात करूँ तो यहाँ पर हम MID की डिजिटल डिस्प्ले टॉगल कर सकते हैं। क्या क्या चीज़ें हैं यहाँ पर मैं बता देता हूँ आपको। रेंज ये बताएगा, कितने किलोमीटर चल सकती है वो बताएगा, एवरेज बताएगा और बाकी चीज़ें आपको ये बता देगा। इधर से आप अपने किलोमीटर्स टॉगल कर सकते हैं, 9 किलोमीटर्स गाड़ी चल चुकी है। और नीचे की तरफ आप देख रहे हैं डिजिटल आपको बताएगा कि क्या क्या चीज़ें, मतलब कितना आपके गाड़ी में फ्यूल और ये सब चीज़ें हैं। तो यहाँ पर स्पीड आप देख सकते हैं 220 किलोमीटर्स की स्पीड है। लेफ्ट साइड में आप देख सकते हैं RPM metre आपको यहाँ पर डिजिटली नहीं है, सारा ये चीज़ें एनालॉग है। और ये चीज़ें पीछे जो लाइट्स आपको हज़ार लाइट्स दिख रही हैं ये एनालॉग डिजिटली आपको शो करेंगी। अब बात करते हैं स्टीयरिंग की, तो फ्लैट बॉटम स्टीयरिंग आपको यहाँ पर मिल जाता है, आप यहाँ से देख सकते हैं। और कुछ कंट्रोल्स आपको स्टीयरिंग में मिल जाते हैं, मतलब स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स क्या क्या मिल जाते हैं। आप यहाँ पर से जस्ट अपने जितने भी इंफोटेनमेंट सिस्टम यहाँ पर कंट्रोल्स आपको दिए गए हैं वो सारे कंट्रोल आप यहाँ पर से कर सकते हैं, म्यूट अनम्यूट कर सकते हैं और वॉल्यूम अप एंड डाउन कर सकते हैं। नीचे की तरफ बात करूँ तो यहाँ पर आप अपने फ़ोन और कॉल को उठा और कट कर सकते हैं। बाकी ब्लूटूथ का एक ऑप्शन दिया गया टेदरिंग के लिए, वो सब चीज़ें आप मतलब पेयर कर सकते हैं। राइट साइड में आपको कोई क्रूज़ कंट्रोल या बाकी कोई ऑप्शन यहाँ पर अवेलेबल नहीं है। तो कुछ इस तरीके का इसका MID है। और अब बात करता हूँ फ्रंट में, तो फ्रंट में आपको बेहतरीन लुक दिखता है, कोई इशू नहीं होने वाला। आपको विजिबिलिटी की रिगार्डिंग कोई आपको क्लियर विज़न है, यहाँ पे कोई इशू नहीं है। और सीट भी काफ़ी ज़्यादा हाइट में है, मतलब आप हाइट तो एडजस्ट कर ही सकते हैं, तो उस रिगार्डिंग अगर आपकी हाइट भी कम है तो उसके रिगार्डिंग भी कोई इशू नहीं होने वाला। राइट साइड की बात करूँ तो स्टीयरिंग में एक चीज़ और बता दूँ, यहाँ पर आपको मिल जाते हैं हेडलैम्प्स के कंट्रोल, जो कि ऑटोमेटिक नहीं है, नॉर्मल है, VXI variant आप देख रहे हैं। यहाँ की बात करूँ तो वाइपर्स के कंट्रोल मिल जाते हैं, जो फ्रंट में वाइपर है, यहाँ पर बैक में कोई वाइपर्स और डिफॉगर आपको अवेलेबल नहीं है। इधर की बात करूँ तो यहाँ पर मिल जाते हैं आपको कुछ लाइट्स के कंट्रोल और बाकी up and down light leveller यहाँ पर मिल जाता है। यहाँ की बात करूँ तो विंडो के कंट्रोल्स ऑटो के साथ जो सिर्फ ड्राइवर को मिलेगा, और यहाँ पर लॉक अनलॉक की फैसिलिटी आपको मिल जाती है। साथ ही साथ यहाँ पर आप विंडो को ऑन ऑफ बचा सकते हैं, मतलब पीछे रियर सीट्स के। और यहाँ पर मिल जाते हैं ORVM के कंट्रोल, जो आप यहाँ पर से डायरेक्टली ऐसे कर सकते हैं। तो ये कंट्रोल हो गए ORVM से रिलेटेड और ड्राइवर साइड इन्फो से रिलेटेड। नीचे की तरफ आपको कप होल्डर्स मिल जाते हैं और थोड़ा साइज़ आपको यहाँ पर एक्स्ट्रा मिल जाएगा। यहाँ पर स्पीकर्स आपको हैं, ट्विटर्स आपको अवेलेबल नहीं है यहाँ पर कोई। यहाँ पर जस्ट आप मतलब आपको आफ्टर मार्केट ही कराना पड़ेगा काम, तो ट्विटर यहाँ पर अवेलेबल आपको नहीं है। इधर की साइड बात करूँ तो यहाँ पर आपको एक AC vent मिल जाता है और ये ज़्यादा बड़ा नहीं है, लेकिन हाँ इसका फ्लो काफ़ी ठीक है। इधर की बात करूँ तो यहाँ पर भी एक AC, दो AC vent और एक AC vent वहाँ पर आपको दोनों आगे की फ्रंट में, मतलब रियर मतलब फ्रंट की साइड बात करूँ तो यहाँ पर आपको ड्राइवर और को ड्राइवर साइड आपको मिल जाते हैं एयरबैग्स, जो कि आपकी सेफ्टी के लिए काफ़ी है। मतलब ये तो खैर बेसिक वेरिएंट से ही स्टार्ट हो गए हैं, तो अब एयरबैग से रिलेटेड फ्रंट में आपको कोई इशू नहीं होने वाला। यहाँ पर हज़ार्ड लैंप्स मिल जाते हैं आपको, जो आपको नाइट में हेल्प करने वाले हैं अगर आपकी गाड़ी कहीं इमरजेंसी में खड़ी है तो। ये सब चीज़ें हैं। बाकी IRVM मिल जाता है, IRVM काफ़ी चौड़ा है इसका, और ये IRVM after market है, मतलब अलग से है, इस वेरिएंट में नहीं आता है। ये बैक कैमरे के साथ है, मैं अभी आपको ये भी करके दिखाऊंगा कि कैसा इसकी विजिबिलिटी है बैक कैमरे की। तो आपको बैक कैमरे की क्वालिटी दिखाता हूँ कि बैक कैमरा इसमें कैसा है। तो ये आप बैक कैमरा देख सकते हैं और ऐसे करके ये आपको विजिबिलिटी दिखाएगा। अगर आप बैक कैमरा करेंगे तो इस तरीके की आपको विजिबिलिटी यहाँ पर ये शो करेगा, मतलब इस टाइप का इसमें बैक कैमरा अवेलेबल है। हालांकि इसकी क्वालिटी बेटर है, मतलब कोई आपको इशू नहीं होगा बैक से देखने में। तो यहाँ पर आपको ये चीज़ें ये दिखा देगा। यहाँ पर आपको टच स्क्रीन पैनल नहीं है, तो ये भी एस सीरीज़ का पार्ट है, मैं आपको बता रहा हूँ, ये कंपनी फिटेड नहीं है, ये एस सीरीज़ में आता है। VXI variant की एस सीरीज़ अगर आपको लगवानी है शोरूम से तो आप ये चीज़ें लगा सकते हैं। और इधर आपको हेलोजन लाइट मिल जाती है जो डोर के साथ है। और यहाँ पर आपको मिल जाता है स्पीकर्स, मतलब आपके माइक जो हैं। बाकी यहाँ पर सनशेड आपको मिल जाते हैं, यहाँ पर आपको मिरर मिल जाएगा, इधर भी सनशेड है, इसमें मिरर अवेलेबल नहीं है। तो ये सब चीज़ें हैं। इधर की तरफ विंडो अप रोल डाउन के बटन और वहाँ पर लॉक अनलॉक की फैसिलिटी, और यहाँ पर कुछ क्रोम फिनिश आपको मिल जाएगी। अब बात कर लेते हैं कि स्पेस के मामले में कोई दिक्कत नहीं है गाड़ी में, पूरा स्पेस बेहतरीन स्पेस है। स्पेस पे रिगार्डिंग मतलब कहीं भी आपको स्पेस के रिगार्डिंग कोई इशू गाड़ी में नहीं होने वाला। इधर की बात करें तो यहाँ पर आपको मिल जाता है एक इंफोटेनमेंट सिस्टम जो कि टच स्क्रीन नहीं है, नॉर्मल है। इसमें सेम ब्लूटूथ है, ऑडियो सेटअप है, CD है और बेसिकली FM है, और बाकी इसे कोई नेविगेशन और एंड्रॉयड ऐप पर कारप्ले आपको अवेलेबल नहीं होगा। नीचे की तरफ ऑटोमेटिक कंट्रोल्स यहाँ पर नहीं है, इसी के मैनुअली आपको एडजस्ट करना होगा, और डिफॉगर पीछे नहीं है तो वो एक इशू है, फ्रंट में है। तो ये सब चीज़ें हैं। नीचे की तरफ बात करूँ तो यहाँ पर आपको मिल जाते हैं 12 वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट, इधर USB socket with aux, और कुछ स्पेस आपको यहाँ पर मिल जाता है जैसे स्विफ्ट में मिलता है सेम स्पेस वैसी है। यहाँ पर एक कप और दो कप होल्डर्स मिल जाते हैं आपको, और इधर की तरफ 5 स्पीड का मैनुअल गियर बॉक्स मिल जाता है। इधर आपको मिल जाता है हैंड ब्रेक, और यहाँ पे आपको कोई आर्म रेस्ट अवेलेबल नहीं होगा, कंपनी फिटेड की कंपनी फिटेड है या ऐसा कुछ आपको आफ्टर मार्केट ही कराना पड़ेगा अगर कराना है। और इधर 12 वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट जो बैक वाले के लिए है उसके बारे में पीछे जाके बात करेंगे। स्पेस के रिगार्डिंग कोई इशू नहीं है, ग्लोव बॉक्स भी अच्छा खासा है, मतलब जितना स्विफ्ट में आता है उतना ही स्पेस इसमें भी है। दो स्पीकर्स मिल जाते हैं फ्रंट की तरफ। और इधर की बात करूँ तो यहाँ पर सीट कंफर्ट है। हालांकि ये जो ये सीट्स कवर आप देख रहे हैं ये आफ्टर मार्केट फिटिंग है, मतलब एडिशनल है, सीरीज़ के साथ है, इसमें कोई आपको कंपनी फिटेड लगा नहीं आएगा, ये आपको एडिशनल लगाना पड़ेगा। तो VXI variant में ये सब चीज़ें ऑफर की जा रही हैं ताकि आपको एक बेहतरीन डिस्काउंट मिले, मतलब एस सीरीज़ के साथ ही आपको प्रोवाइडेड किया जाएगा ये वेरिएंट जो आपको देख रहे हैं आप VXI basically. और ये सब चीज़ें हैं। और फ्रंट में कोई इशू नहीं है, विजिबिलिटी से रिगार्डिंग भी कोई इशू नहीं है। अब चलते हैं पीछे की तरफ, और पीछे की तरफ बात कर लेते हैं कि गाड़ी किस हिसाब से कितना पीछे स्पेस है और डिज़ायर क्यों इतनी बेस्ट सेलिंग गाड़ी अभी तक रही है। तो आ गए पीछे की तरफ। सबसे पहले मैं सीट की बात करूँ तो मेरी हाइट 5'8 है और मेरे हिसाब से एडजस्ट है। अब आप स्पेस देख सकते हैं, इसके स्पेस के मामले में कोई दिक्कत नहीं है इस गाड़ी में, और बहुत बढ़िया स्पेस यहाँ पर आपको मिल जाता है। इधर की बात करूँ तो AC vent आपको मिल जाते हैं जो कि आप कंट्रोल कर सकते हैं लेफ्ट और राइट के लिए, और एयर फ्लो इसका कंट्रोल कर सकते हैं। यहाँ पर 12 वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट आपको पीछे के लिए मिल जाता है। यहाँ पर थोड़ा सा स्पेस आपको मिल जाएगा जिसमें आप मोबाइल वोबाइल ये सब चीज़ें रख सकते हैं। और सीट कवर मैंने आपको पहले ही बता दी है, सीट कवर ये सीरीज़ का पार्ट है, और यहाँ पर आपको ये चीज़ें सारी एडजस्टेबल है, मतलब हैंड रेस्ट आपको हेड रेस्ट आपको एडजस्टेबल यहाँ पर मिलेगा। राइट साइड की बात करूँ तो यहाँ पर विंडो अप रोल डाउन के बटन, लॉक अनलॉक की फैसिलिटी, बस यही मिलेगा आपको। नीचे कप होल्डर्स यहाँ पर अवेलेबल हैं, तो कप होल्डर्स यानी बॉटल होल्डर से रिलेटेड आपको कोई इशू नहीं आने वाला। उधर डोर में भी आपको बॉटल होल्डर इजीली मिल जाएगा। अब इधर की बात करूँ तो यहाँ पर मिल जाता है आपको आर्म रेस्ट और दो कप होल्डर्स के साथ। इसका ये चीज़ बहुत अच्छा है कि एकदम स्लाइड नीचे की तरफ नहीं होता है, अपनी 90 डिग्री पोजीशन पे ये सही रहता है। तो इतना अच्छा है कि अगर आप हाथ रखेंगे तो नीचे नहीं जाएगा, तो ये चीज़ बहुत अच्छी है इसमें। बाकी दो कप होल्डर यहाँ पर आपको मिले हुए हैं। और पीछे की तरफ बात करूँ तो सीट कवर्स लगे हुए हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं एडजस्टेबल आपको मिल जाता है ये हेड रेस्ट, तो इससे भी कोई इशू नहीं होने वाला। तो ये चीज़ें आपको अवेलेबल हैं इस गाड़ी में और स्पेस के मामले में कोई इशू नहीं है। हालांकि इसकी बॉडी हल्की सी हल्की हो गई है पहले के रिगार्डिंग, जो पहले डिज़ायर आती थी। हालांकि यहाँ पर आपको फ्यूल इकोनॉमी ज़्यादा मिलने वाली है इस गाड़ी में, तो इस वजह से भी ये एक इशू है। तो लेकिन इसकी बिल्ड क्वालिटी थोड़ा सा यहाँ पर आपको प्रॉब्लम में भी दे सकती है। डोर्स काफ़ी हल्के हैं, बाकी अंदर से आपको फिनिशिंग में कोई इशू नहीं होगा और कोई भी आपको ऐसी चीज़ नहीं लगेगी जो इस वेरिएंट में और इस गाड़ी में नहीं अवेलेबल है। सब कुछ आपको सब कुछ ये चीज़ें अवेलेबल हैं, लाइक ब्लूटूथ हो गया और मतलब स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स हो गए, वो सब चीज़ें अवेलेबल है। फ्रंट की तरफ दो एयरबैग आपको मिल जाते हैं। अब चलते हैं पीछे की तरफ और बात कर लेते हैं इसके बूट स्पेस की।
यहाँ से आप इसका बूट स्पेस ओपन कर सकते हैं। तो ये इसका बूट स्पेस होने वाला है, जिसकी लीटर्स में बात करें तो 378 लीटर्स का यहाँ पर बूट स्पेस है और एक लाइट आपको यहाँ पर अवेलेबल मिल जाती है। बहुत डीप बूट स्पेस है, कोई इशू नहीं होने वाला है। स्टेपनी की बात करें तो यहाँ पर आपको स्टेपनी भी मिल जाती है, जो कि अलॉय ऑब्वियसली नहीं है, रिम ही है। VXI variant आप ये देख रहे हैं। अब चलते हैं इसकी प्राइसिंग की तरफ और सारी प्राइसिंग की डिटेल इसमें बात कर लेते हैं। तो ऑल ओवर बात करें तो आपने देखी मारुति डिज़ायर और ये VXI variant आप देख रहे हैं, जिसकी ऑन रोड प्राइस आपको मिलता है टैक्स सब कुछ मिला के 7,92,000 के अप्रॉक्स, और ये बहुत किफ़ायती वेरिएंट है सबसे ज़्यादा डिज़ायर का। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। Thank you so much guys, मिलते हैं ऐसी कुछ इन्फॉर्मेटिव नेक्स्ट वीडियो में।